एक बार कड़कती गर्मियों में एक चीटी को बहुत प्यास लगी हुई थी. वो पानी की तलाश में एक नदी किनारे पहुँच गई. नदी में पानी पीने के लिए वो एक छोटी सी चत्तान पर चद गई. और वहाँ पर वो फिसल गई और फिसलते हुए नदी में जागिरे. पानी का वहाँ ज्यादा तेज होने से वो नदी में बहने लगी. पासी में एक पेर पर कबूतर बैठा हुआ था. उसने चीटी को नदी में गिरते हुए देख लिया. कबूतर ने जल्दी से एक पत्ता तोड़ा. और नदी में चीटी के पास फैक दिया. और चीटी उस पर चद गई. कुछ देर बाद चीटी किनारे लगी और वो पत्ते से उतर कर सूखी जमी पर आ गई. उसने पेड की तरफ देख और कबूतर को धन्यबाद दिया. शाम को उसी दिन एक शिकारी जाल लेके कबूतर को पकड़ने आया. कबूतर पेड पर आराम कर रहा था और उसको शिकारी के आने का कोई अंदाजा नहीं था. चीटी ने शिकारी को देख लिया और जल्दी से पास जाके उसके पौव पर जोड से काटा. चीटी के काटने पर शिकारी की चीक निकल गई. और कबूतर जाग गया और उर गया. मॉरल, कर भला हो भला. अगर आप अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा.